आज आपको एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं कि अगर आपके जमीन भी नहीं है सिरफ पानी से कैसे सब्जिया ली जा सकती है एक तरीका आपको बताने जा रहे हैं तेक ऐसा गिलास लेना है जो आप देख सकते हैं बलास्टिक का और अब इसमें हमने ऐसी ये जो खाद है बाद नहीं है, असल में ये नारियल का बुरादा है, इसको गड़ाया गया है, और और अर्गेनिक बनाने के लिए इसके टीट किया गया है थोड़ा, वह आपको लिखके बता देंगे, इस तरह से इसको भरना है, आपने, और भरके, कोई भी एक पौदा जो कि और डी नारिय इस तरह से इसको रूपित करना है, अच्छे से रूपित कर दिया, और रूपित करने के बाद, आप देख सकते हैं, ये पौदा लग गया है, अब कैसे करना है, ये आपको अभी बताते हैं, हमने ये और लेडी पहले जारी कर रखती है, ये चादर घटाएंगे, और वो च अब जियां लगी हुई है, और ये पानी है नीचे, आप देख सकते हैं, पानी है इन पाइपों में, और ये हमने इसमें लगा दिया, अब क्या है, इसमें ये पाइप है, ऐसे पाइप लेनी है, ये जुड़ी हुए अपस में, तो पहले पानी उपर से शुरू होता, फिर नीचे आता चला जाता है, अभी इसका पूरा सिस्टम आपको दिखाएंगे, इस तरह से, आप आगे देखिए, लाना आगी, ये यहाँ एक मोटर लगी हुई है, यहाँ से पानी उपर जाता है, यहाँ और वो बैक पानी आने का है, जितना पानी पौदों ने ये टाइमर लगा हुआ है, थोड़ी देर के लिए पानी चल जाए, और इतना ही पानी चाहिए, और इतनी ही जगा चाहिए, आप देखिए, थोड़ी सी जगर है, आप इसको अन करते हैं, अन कर दिया है, तो यह पानी शुरू हो गया, पानी उपर जाएगा सबसे पहले, उन में से होत तो वहाँ से, उस एरिया से नीचे आ जाएगा, और यह आप देख सकते हैं, तर तरह तरह की यह सब्जियां पैदा हो गई है, ब्रोकली है, गोभी है, हरी गोभी है या बेंगनी गोभी पर ही तरह की आती, यह आप देख सकते हैं, और अज़री पौदा, पनप चुका है, कितना बड़ा पौदा हो गया यह उसी गिलास में लगे वे पौदे हैं सारे के सारे और यह नीचे देखें इसे उठा के आपको दिखा सकते हैं यह देखो पानी का वो सारा सेम गिलास तो इस तरह से आप अपने घर में और गैनिक सबजी ले सकते हैं तो यह बहुत ही झाल